Guys, कैसे हैं आप? नमस्कार दोस्तों, फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पे जिसका नाम है Indian Reaction Boys. तो उम्मीद करते हैं सब ठीक होंगे, खुश होंगे, बढ़िया होंगे और मजे से रह रहे होंगे। सो गाइस, आज की जो वीडियो top 10 highest paid actors in 2021 2020 का हमने देखा है और 20 हर साल कुछ ना कुछ चेंजेस आ जाते हैं ना, तो उसको देखते हुए हम एक नई वीडियो के साथ आ रहे हैं। और ये वीडियो है फर्स्ट टाइम इनकी वीडियो कर रहे हैं नोमैन अलीम, मिस्टर नोमैन अलीम की, जो ये बहुत अच्छे भाई, काफ़ी ज़्यादा सब्सक्राइबर है और बहुत अच्छे अच्छे वीडियो बनाते हैं। मैंने इनकी बहुत सारी वीडियो देख रखी है, रिएक्शन नहीं दिया लेकिन देख रखा है, तो पहली बार देखने जा रहे हैं भाई। कॉपीराइट क्लेम वगैरह मत देना मिस्टर नोमैन अलीम। तो बिना देर के स्टार्ट करते हैं, 3 2 1 and go.
Hey mister Noman ALEEM is here. आज हम बात करेंगे 10 ऐसे एक्टर्स के बारे में जिनको अगर आपने कास्ट करना है अपने ड्रामे या ऐसे में मूवी के अंदर तो आपकी जेब में ठीक ठाक रोकड़ा होना चाहिए। रोकड़ा बोले तो ऐसे में पैसों को भैया यहां पर काफी हाईली पेड ये एक्टर्स हैं और ये बहुत ही अच्छे एक्टर्स भी हैं। ऑब्वियसली अगर आपका काम अच्छा है तो यहां पर डिमांड भी हो जाती है हाई, और ऐसे में एक एक्टर की तो इतनी हाई डिमांड होती है कि उस बेचारे को आजकल कोई कास्ट ही नहीं कर पा रहा, क्योंकि भैया वो महंगा ही बहुत है। यहाँ पर आज की ये वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। फिर जो नए लोग आए मेरे चैनल पर जल्दी से दबा दें सब्सक्राइब का बटन, पुराने लोग जल्दी से कर दें मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो, यहाँ @NomanAleem, क्योंकि आपके सभी क्वेश्चंस के आंसर मैं वहां पर करने वाला हूं। वीडियो करते जल्दी से लाइक ताकि हम स्टार्ट कर सके बहुत ही सुपर डुपर रिव्यू। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं यहां पर नंबर 10 पे हमारे पास वो कौन सा एक्टर आता है जो कि ठीक ठाक अच्छी खासी डिमांड करता है, और यहां पर इसलिए को बहुत ज्यादा ड्रामे आपको इनके देखने को नहीं मिल रहे। इस एक्टर का नाम है यहां पर हुमायूं सईद। अब यहां पर आप बहुत अच्छे से वाकिफ है कि भैया काफी अच्छा काम करते हैं, तो डेफिनेटली वैसे एज भी इनकी काफी ज्यादा होगी कुछ, इसलिए भी ज्यादा काम नहीं मिल रहा, या हो सकता है कि इनकी डिमांड वाकई बहुत ज्यादा है। रिसेंटली इन्होंने काम किया था मेरे पास तुम हो में, और उससे पहले दिल लगी इनका बहुत ही सुपर हिट ड्रामा गया है। फिल्मों में भी ढेर सारा काम कर रखा है, काफी अच्छे एक्टर हैं और सबसे बढ़कर यहां पर भैया काफी महंगे एक्टर भी हैं। नेटवर्थ की अगर इनकी बात कीजिए तो यहां पर 15 करोड़ से 50 करोड़ के दरमियान इनकी टोटल नेटवर्थ है और यहां पर काफी अच्छे ही एक्टर हैं। नंबर 9 पे अगर हम बात करें, यहां पर हमारे पास अगेन आ जाते हैं काफी सीनियर एक्टर जिनका नाम है नुमान इजाज। बहुत सारा काम किया उन्होंने पाकिस्तानी टीवी ड्रामा इंडस्ट्री के लिए, हम बचपन से इनको देखते आ रहे हैं और अभी तक आप देख सकते हैं कि डंक ड्रामे के अंदर इन्होंने अपना रोल कितना अच्छे से परफॉर्म किया है। डेफिनेटली एक टैलेंटेड एक्टर हैं जिसकी वजह से डिमांड भी होती है इनकी काफी हाई। नेटवर्थ अगर इनकी भी देखी जाए तो यहां पर 15 करोड़ से 50 करोड़ के दरमियान है, काफी अमीर बंदे हैं। और भैया सबसे बढ़ के ड्रामों के अंदर ना ये एक बड़े पैशनेट होके एक्टिंग परफॉर्म करते हैं। बहुत अच्छे होस्ट भी हैं यहाँ पर, मेरे बचपन के फेवरेट एक्टर्स हैं। अगर आपको नुमान इजाज की एक्टिंग पसंद है तो जरूर बताइएगा नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में। नंबर 8 पे आपको यहाँ पर हमारे पास कोई बहुत ही बुढ़ा आदमी देखने को नहीं मिलेगा भैया। यहाँ पर है ये बंदा काफी चार्मिंग, ऐसे में एज है इसकी सिर्फ 32 साल और फिर भी हाईली पेड एक्टर्स के अंदर आता है इसका नाम। क्या नाम हो सकता है? शहरयार मुनव्वर इनका नाम। बहुत ही अच्छे एक्टर हैं। आजकल आप इनको देख रहे हो पहली सी मोहब्बत के अंदर, वहां पर भी काफी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। लोग बहुत सारे ना इनको फर्स्ट टाइम देख रहे थे इस ड्रामे के अंदर, कहते यार ये कोई नया एक्टर है। भाई ये नया एक्टर नहीं है, बहुत ही फेमस एक्टर है। प्रे हर्ट लव के अंदर इसने बहुत अच्छा परफॉर्म किया था, फिल्म थी काफी कमाल की। और नॉर्मली ना हमारे यहाँ ये ट्रेंड देखा गया है कि जिस एक्टर को एक दफा कोई अच्छी फिल्म मिल जाए ना तो उसके बाद उसके रेट्स बहुत हाई हो जाते हैं ड्रामों के लिए स्पेशली, क्योंकि फिर उसका दिल करता है कि सिर्फ और सिर्फ उसको फिल्म्स के अंदर काम मिले और यहाँ पर ड्रामों में दोबारा जब काम मिल रहा होता है तो वो बहुत ही ज़्यादा चार्ज करते हैं। इसी वजह से आपने देखा कि जो एक्टर्स फिल्म की तरफ निकलते हैं वो फिर फिल्म्स के ही होकर रह जाते हैं। बहुत कम चांसेस होते हैं उनके कि वो किसी ड्रामे के अंदर काम करें। हाँ, उन ड्रामों के लिए वो ज़रूर काम करते हैं जो बहुत बड़े बजट के ड्रामास हों। जैसे फॉर एग्जाम्पल हमायूं सईद ने नॉर्मली हर दूसरे ड्रामे में आपको देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन मेरे पास तुम हो का चूंकि बजट था यहाँ पे काफ़ी कमाल का, पता था कि स्क्रिप्ट बहुत अच्छा है, काफ़ी पुराने एक्टर्स हैं, तो उनको पता था कि ये चीज़ लोगों को बहुत क्लिक करेगी, तो इसलिए उन्होंने उसके अंदर काम किया और आपने देखा कि वो वर्ल्ड वाइड फेमस हुआ। नंबर 7 पे हमारे पास जो एक्टर आता है, इसको मैं कहूंगा कि यार इस बंदे ने ना अपनी स्ट्रगल के जरिए हर जगह पर अपना नाम मनवाया। चाहे आप डिस्कस करो कोई बहुत ही हैंडसम एक्टर्स को या ऐसे में एक्टिंग की बात करो, मतलब किसी भी लेवल पर अगर आपको डिस्कस करना है, कोई एक्टिंग की बात करनी है, तो यहाँ पर मेल एक्टर्स के अंदर इनका नाम ज़रूर आता है। मैं पर्सनली इनकी एक्टिंग का बहुत ही बड़ा फ़ैन हूँ, बहुत अच्छा काम करते हैं। यहाँ पर इनका नाम है जाहिद अहमद। अब जाहिद अहमद ने भी ऐसे में अपने एसेट बना रखे हैं 20 करोड़ से 50 करोड़ के दरमियान। ऑब्वियसली खेती बाड़ी तो करते नहीं है, करते हैं यहाँ पर ड्रामों के अंदर काम और काफ़ी अच्छा काम करते हैं, जिसकी वजह से आप कह सकते हो कि हाईली पेड एक्टर्स में इनका नाम आता है। अच्छा, आपको जाहिद अहमद के हवाले से एक चीज़ बताना चाहूंगा कि पहले ये अच्छे खासे मोटे होते थे और उसके बाद उन्होंने अपने आप को वर्कआउट के जरिए और बड़ा एक डिटरमिन करके डिसिप्लिन में अपनी लाइफ को ला के एक अच्छी बॉडी अचीव की और यहाँ पर अपना नाम बनाया। बहुत सारे लोगों को इनके पास्ट के बारे में नहीं पता, जिसको मैं हाईली रिकमेंड करूंगा कि भैया मोटिवेशन के लिए ना ये चीज़ें बड़ी ज़रूरी होती हैं कि आप कुछ ऐसे एक्टर्स की लाइफ के बारे में थोड़ा सा सर्च करो जिससे आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिले। तो जाहिद अहमद की लाइफ एक ऐसी है कि मतलब जिस पे अगर आप थोड़ा सा सर्च करोगे तो आपको डेफिनेटली कुछ ना कुछ उसके अंदर से सीखने को जरूर मिलेगा। तो अब आप बात करते हैं यहाँ पे नंबर 6 पे हमारे पास कौन से एक्टर आते हैं जो कि ठीक ठाक पैसा मांगते हैं और यहाँ पर मूवीज के अंदर भी काम कर रखा है। भैया ये एक्टर दिखने में काफ़ी क्यूट है और डिमांड भी इनकी बहुत हाई है, कुछ लोगों को इनकी एक्टिंग बहुत पसंद आती है। अगर मैं सिर्फ अपनी बात करूं पर्सनली तो हाँ ठीक है, अच्छे एक्टर्स हैं, लेकिन हमें ये नहीं कहना चाहिए कि ये टॉप हाईली पेड एक्टर्स में है, लेकिन ये हैं।
मैंने चूंकि इस वीडियो को बनाने के लिए थोड़ी सी की सर्च, तो बार बार आता है इनका नाम, जिसकी वजह से लेना पड़ रहा है यहाँ पर मिकाल जुल्फ़िकार का। सो मिकाल जुल्फ़िकार के मैंने रिसेंटली कुछ ड्रामे देखे हैं, ठीक है, अच्छा काम करते हैं, इनसे बेहतर एक्टर्स भी हमारे पास मौजूद हैं, काफ़ी हाईली पेड एक्टर्स हैं भैया। यहाँ पर इनकी नेटवर्थ के भी जो फिगर्स आ रहे थे वो 30 करोड़ से 80 करोड़ के फिगर्स आ रहे थे कि मतलब ठीक ठाक पैसा कमा रखा है। आपको वैसे कैसी लगती है मिकाल जुल्फ़िकार की एक्टिंग और ऐसे में क्या समझते हैं कि मतलब किस लेवल के ये एक्टर हैं, जरूर बताइएगा नीचे में जो कमेंट सेक्शन में। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे नंबर 5 पे हमारे पास वो कौन से एक्टर आते हैं जो कि बहुत ही ज्यादा डिमांड करते हैं, ऐसे में एक्टिंग भी बहुत कमाल की है, सब कुछ परफेक्ट है, कैरियर का पास देखा जाए इनका तो वो भी बहुत अच्छा रहा, लेकिन ऑनेस्टली स्पीकिंग रिसेंटली इनके जो ड्रामे आ रहे हैं उसमें ये मेहनत काफ़ी कर रहे हैं, लेकिन मुझे को बहुत ज़्यादा इंप्रेस नहीं कर पा रहे। I don't know कि सिर्फ मुझे नहीं कर पा रहे या आप लोगों को भी कर पा रहे हैं या नहीं। आप लोग इनका नाम सुन के मुझे बता दीजिएगा। यहाँ पर फैसल कुरैशी इनका नाम है, काफ़ी अच्छा काम करते हैं, लेकिन इनके ड्रामे हिट क्यों नहीं हो रहे यार, ये सोचने वाली बात। यहाँ पर इनका मुकद्दर ड्रामा मेरे ख्याल से काफ़ी बड़ा फ्लॉप गया था, क्योंकि मैंने उनको वर्स्ट ड्रामास के अंदर <laughs> डिस्कस किया था, स्टिल रिमेंबर। ऐसे में फतूर ड्रामे के अंदर मज़ा आ रहा है, ड्रामा काफ़ी फेमस हो रहा है, लेकिन फिर भी वो कोई बहुत बड़ा हाई क्लिक नहीं हो रहा, मतलब जो इस लेवल के एक्टर के ड्रामास होने चाहिए। नंबर 4 पे मैं जिस एक्टर का नाम लेने वाला हूँ यहाँ पर, तो मतलब आप कह सकते हो कि इनके अपने घर की ड्रामा इंडस्ट्री के मतलब बीवी भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फेमस और खुद भी दानिश तैमूर को भी आप हमेशा हर चीज़ में डिस्कस करते हो, तो फिर यहाँ पर आप कैसे मिस करा सकते हो। काफ़ी अमीर बंदा है भैया, यहाँ पर बहुत सारे ड्रामों के अंदर काम भी करता है और ठीक ठाक पैसा छापता है। दानिश तैमूर की जो नेटवर्थ आ रही थी मेरे पास यहाँ पर इंटरनेट पर सर्च करने के बाद के मतलब 3 मिलियन से 8 मिलियन के दरमियान पे, और ये जो मिलियन डॉलर्स की बात कर रहा हूं मैं यहाँ पर, ऐसे में अगर इनको पैसों में कन्वर्ट करो तो आप कह सकते हो कि भैया कोई 80-90 करोड़ के करीब ये पैसा बनता है। तो दोनों मियाँ बीवी यहाँ पर ठीक जम के पैसा कमा रहे हैं कि मतलब ड्रामों के अंदर भी काम कर रहे हैं, होस्ट भी कर रहे हैं, डिफरेंट जगह पर इंटरव्यूज भी दे रहे हैं, मौजें लगी हुई हैं भाई इनकी। नंबर 3 पे हमारे पास जो एक्टर आते हैं ये भी बहुत ही कमाल के सुपर्ब एक्टर है और यहाँ पर बड़ा मजे से काम करते हैं। मुझे अच्छे से याद है वार मूवी के अंदर इनका एक बहुत ही कमाल का रोल था जो उन्होंने बहुत अच्छे से परफॉर्म किया और मेरे ख्याल से शायद वहां से ये बहुत ज्यादा क्लिक हुए। उसके अलावा इन्होंने पाकिस्तानी ड्रामों के अंदर भी काम किया जिसके अंदर इनका नाम बना है काफी टका के। हमजा अली अब्बासी इनका नाम है, प्यारे अफजल और रिसेंटली भी जो खत्म हुआ है आपको याद होगा अलिफ ड्रामा, वहां पर भी इन्होंने तो काफी अच्छा परफॉर्म किया। हाँ ठीक है, कुछ लोगों को बोरिंग लगा जिसमें मैं भी शामिल हूं, लेकिन ओवरऑल बहुत ही अच्छे ही एक्टर और काफ़ी हाईली पेड एक्टर्स हैं। नेटवर्थ एग्जैक्टली मुझे उनकी नहीं पता, मतलब यहाँ पर आ रही थी नेटवर्थ काफ़ी कम, जो कि मैं बिल्कुल भी बिलीव नहीं करता कि शायद 1 मिलियन टू 2 मिलियन डॉलर्स। ऐसे में कंफर्म क्या है, एग्जैक्टली क्या है, ज़रूर बताइएगा नीचे में जो कमेंट सेक्शन में। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे नंबर 2 पे हमारे पास वो कौन सा एक्टर आता है जो कि भैया बहुत बड़ी बड़ी डिमांड, शायद पहले इतनी बड़ी डिमांड नहीं करता था लेकिन अब डिमांड्स बहुत ज़्यादा करता है और आगे से मज़ीद ज़्यादा बढ़ जाएंगी। क्यों? क्योंकि ना यार देखो, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं आवाम को ना एक सेंसेशन बन जाती है उसके साथ, आवाम को ना यहाँ पर एडिक्शन हो जाती है और इसकी एक्टिंग के अंदर भी वो एडिक्शन है, इसकी एक्टिंग के अंदर वो जान है जिसकी वजह से लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। और इस बंदे ने यहाँ पर मेहनत करके नाम बनाया ठीक ठाक, जिसकी वजह से second highly paid actor in Pakistan, जिसके नेटवर्थ है कितने, मतलब यहाँ पर लगभग जो आ रहे थे 8 to 12 million dollars. अब I am not sure कि ये सच है या नहीं, लेकिन भैया हम इनके बारे में इंटरनेट पे ही सर्च करके यहाँ पर आपको बता सकते हैं। डॉलर भी ठीक ठाक कमा रहे हैं यहाँ पर, गुड लुकिंग भी है और ऐसे में काम भी है इनका काफी अच्छा। क्या होगा इनका नाम? फिरोज खान। सो फिरोज खान ने वैसे तो बहुत सारे ड्रामों के अंदर काम किया, यहाँ पर कुछ कुछ फिल्मों में भी, लेकिन भैया यहाँ पर जो मुझे याद है ना, जो इनका पीक पॉइंट था जहां से आप कह लो कि इनको सही पॉपुलैरिटी मिली है ना, वो था खानी ड्रामा। खानी ड्रामा इस लेवल का फेमस हुआ था और इस लेवल की एक्टिंग वहां पर उन्होंने की थी जिसके बाद लोगों के ये दिलों में उतर गए थे। उसके बाद आप यूं समझ लो कि एक बड़ा वर्स किस्म का drama, comedy drama Romeo weds Heer बनाया गया, जिसके अंदर किसी एक चीज को भी देख के हंसी नहीं आती थी, लेकिन फिर भी मिलियन में व्यूज जाते थे। यहां पर खुदा और मोहब्बत को आप देख लो कि तीसरा सीजन मेरे ख्याल से ना कोई अच्छा प्लॉट रखता है, स्टोरी भी ठीक ठाक बोरिंग है, लेकिन पहले चूंकि एक तो खुदा और मोहब्बत का टाइटल है जिसकी वजह से लोग बहुत ज़्यादा देख रहे हैं कि हाँ यार कुछ वैसा इंटरेस्टिंग इमोशनल होगा जो हमें पीछे देखने को मिला। और दूसरे नंबर पर फिरोज खान को डाल दिया। फिरोज खान का अच्छा खासा एक नाम बना हुआ है जिसकी वजह से टका के व्यूज आते हैं, यहाँ पर मिलियंस में जाते हैं व्यूज और लोग भी हैरान हो रहे हैं कि यार आखिर इस ड्रामे में ऐसा क्या रखा है। काफ़ी हाईली पेड एक्टर है भैया, मुझे अच्छी लगती है इनकी एक्टिंग, लेकिन मैं समझता हूँ कि खानी ड्रामे के बाद अभी तक इनको कोई ऐसा ड्रामा नहीं मिला जहां पर इनको अच्छे से यूटिलाइज किया जा सके, इनके एक्टिंग स्किल्स को अच्छे से प्रेजेंट करके आप लोगों को दिखाया जा सके। तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे नंबर फर्स्ट पे हमारे पास वो कौन सा एक्टर आता है जो कि भैया इतने पैसे मांगता है, इतना एक्सपेंसिव बंदा है कि कोई भी प्रोड्यूसर इसको एक्सेप्ट नहीं कर पाता, यहाँ पर अप्रोच नहीं कर पाता, बिल्कुल भी डील नहीं कर पाता, क्योंकि भैया बंदा ही इतना महंगा है कि यहाँ पर उसको कास्ट नहीं किया जा सकता। इस वजह से आप लोगों को देखने को भी नहीं मिल रहा। इस बंदे की एक्टिंग थी काफ़ी कमाल की, लेकिन एक कमाल की चीज़ जब बहुत ही ज़्यादा नायाब हो जाए तो वो हमें देखने को नहीं मिलती। मैं पर्सनली चाहता था कि यार इनको भी ऐसा काम मिले, इनको भी अच्छे से अच्छा स्क्रिप्ट मिले, लेकिन पता नहीं क्या चक्कर है कि यहाँ पर आपके रेट समटाइम इतने ज़्यादा हाई हो जाते हैं कि लोग आपको हायर नहीं कर पाते। अब इस एक्टर का नाम वैसे क्या हो सकता है जिसने बहुत बड़े बड़े सीरियल्स के अंदर काम किया है, काफी फेमस रहा है और सबसे बढ़ के एक नहीं तीन तीन दफा अवार्ड ले चुका है, लक्स स्टाइल अवार्ड हो या हम अवार्ड या मतलब ऐसे में कोई भी अवार्ड। क्या नाम होगा इसका? जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बता दें आप लोग कि भैया वो कौन सा एक्टर है जिसको आप आजकल नहीं देख रहे, लेकिन बहुत ही अच्छा एक्टर है, बहुत ही हाईली पेड एक्टर है। क्या नाम होगा उसका, जल्दी से बता दें नीचे में जो कमेंट सेक्शन में वेट कर रहा हूं आप लोगों का। मेरे ख्याल से आप लोगों ने लिख के बता दिया होगा और उस बंदे का नाम है फवाद खान। अब देखो फवाद खान को ना आप कह सकते हो कि ये एक ना कंप्लीट पैकेज है, एक्टिंग सुपर्ब, मतलब माइंड ब्लोइंग। यहां पर पर्सनालिटी ऐसी कि दुनिया की कोई भी लड़की आराम से इनको अपना दिल हथेली में रख के देने के लिए तैयार है। तीसरे नंबर पे यहाँ पे जिस भी ड्रामा फिल्म में काम किया काफी अच्छे से उसको मिली है रेपुटेशन, ठीक ठाक पैसा कमाया गया। लेकिन भैया चाहे जितना भी महंगा वो बंदा है उसको हायर करो, उसको मतलब हमारे हाँ ड्रामों के अंदर कास्ट करो, हमें दिखाओ उसके मजीद एक्टिंग के जौहर। हम देखना चाहते हैं यार फवाद खान को कि मतलब या तो हमें दिखाया जाए किसी अच्छी सी मूवी का ट्रेलर का यहाँ पर आ रही है कोई नई मूवी, अगर कोई नई मूवी आ रही है तो ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा फवाद खान का कौन सा कॉन्टेंट आने वाला है भैया। I really want to see that content, ज़रूर बताइएगा नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में। और एक और रूमर भी है यार, बड़ी अजीब सी बात है, वैसे मैं सर्च कर रहा था जब आज इनके बारे में, तो सामने मेरे पास एक चीज़ देखने को मिली जो थी इनको डायबिटीज़ है। इस बात में कितनी सदाकत है, क्या आप में से किसी को इस बात का आइडिया नहीं? ज़रूर बताइएगा नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको
सो गाइज ये थी आज की वीडियो, ठीक है। सो गाइज मैं ये कह रहा था कि ये जो वीडियो है मैंने देखा है तो मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगा कि इसके अंदर जो अरेंजमेंट कर रखा था नंबर 10 से लेके 1 तक, मुझे काफ़ी हद तक बिल्कुल ही सही लगा, क्योंकि ये जितना भी है वो हमें खुद को देखने को मिलता है, सुनने को मिलता है। जो प्रीवियस हमने वीडियो करी थी ना उसके अंदर मुझे सही नहीं लगा था, और मैंने उस वीडियो में भी आपको बोला था ये जो लगा रखा है ना नंबर 1 2 3, ये पता ना अपने मन से लगाते हैं, लेकिन इस वीडियो के अंदर जो मैंने देखा है बहुत ही अच्छे ढंग से और सर्च करके वगैरह बहुत ही अच्छे ढंग से लगाया गया। बाकी आप क्या कहेंगे इस बारे में कमेंट करके ज़रूर हमें बताएं कि क्या इसके अंदर भी थोड़ा प्रॉब्लम, मुझे तो नहीं लग रहा, मुझे बिल्कुल ही परफेक्ट लग रहा है ये जिस हिसाब से भाई, क्योंकि काफ़ी सर्च करके ये वीडियो बनाया जाता है, तो मुझे ये वीडियो इनका काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। और ये इतना इनका इतना अच्छा चैनल है तो ऐसे तो नहीं हम अपने मन से उठा कर दे देंगे, तो काफ़ी सर्च करके बनाए गए वीडियो। और ख़ासकर मुझे दानिश भाई के बारे में लगी, खुद का अपने घर में इंडस्ट्री है, ड्रामा इंडस्ट्री है, उनको कोई वो नहीं है, तो भाई ये तो अगर आप काम अच्छा करते हैं तो क्यों नहीं हो सकता है, बहुत बढ़िया। और फैज़ल कुरैशी के बारे में सोच के पता नहीं थोड़ा अलग अलग, लेकिन मिलता है यार कभी काम, कभी आपकी स्टोरी बहुत अच्छी मिल जाती है, कभी स्टोरी थोड़ी ख़राब मिल जाती है, लेकिन आपको फैंस को जो फैंस का प्यार मिलता रहना चाहिए, तो फिर तो आपको काम आते रहेंगे आते रहेंगे। बस गाइज आज यही ख़त्म करते अपनी वीडियो को, और जाने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और इनके चैनल को तो आपने कर ही रखा हुआ है, इसमें बोलने वाली कोई बात ही नहीं है, क्योंकि बहुत अच्छे वीडियोज़ बनाते हैं। तो बस मिलता है आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching, thank you so much.